नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में भारतीय डाकघर यानी कि Indian post office अपने अलग अलग बचत योजनाओं के लिए हमेशा लोगों के बीच एक चर्चा का विषय बना रहता है। दरअसल अभी के समय में भी Indian post office में कई ऐसी बचत योजनाएँ चलाई जा रही हैं, जिनमें कि आप निवेश कर एक अच्छा रिटर्न पा सकते हैं। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम महिलाओं के बचत के लिए पोस्ट ऑफिस के एक ऐसे ही योजना पर चर्चा करेंगे, जिसमें फिलहाल महिलाएँ निवेश कर अच्छा रिटर्न कमा सकती हैं। तो बिना देरी के अब बात करें उस योजना की। इससे पहले बता दें कि अगर आप भी एक महिला हैं और अपने लिए सही निवेश विकल्प तलाश रही हैं, तो आज का ये योजना आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प साबित हो सकता है। बता दें कि पोस्ट ऑफिस के इस योजना में महिलाएँ अधिकतम दो लाख रुपए तक का निवेश कर तगड़ा रिटर्न कमा सकती हैं। दरअसल महिलाओं को बचत पर ज्यादा फायदा देने के लिए सरकार ने महिला सम्मान बचत पत्र नाम से एक योजना शुरू की है। ऐसे में पोस्ट ऑफिस में महिला सम्मान सर्टिफिकेट नाम से मौजूद इस सेविंग योजना में महिलाएँ छोटे छोटे निवेश कर एक अच्छा रिटर्न कमा सकती हैं। बता दें कि महिला सम्मान सर्टिफिकेट भारतीय पोस्ट ऑफिस द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है। ऐसे में पोस्ट ऑफिस द्वारा इस महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना में निवेश करने पर महिलाओं को किसी भी तरह के बाजार जोखिम का सामना नहीं करना पड़ेगा, जिसके बाद आपको इस योजना में निवेश करने पर गारंटीड रिटर्न मिलेगा। वहीं इस योजना पर आगे चर्चा करें तो इस योजना के तहत महिलाएँ दो साल के लिए अधिकतम दो लाख रुपए जमा कर सकती हैं, जिसके बाद निवेश के इस रकम पर प्रति वर्ष सात दशमलव पाँच प्रतिशत की निश्चित दर से ब्याज दिया जाएगा, जिससे कि महिलाएँ इस निवेश से अपने भविष्य के लिए बचत कर सकेंगी और इसके साथ ही आत्मनिर्भर बन सकेंगी। बता दें कि इस निवेश पर कई फायदे हैं, जिसमें सबसे खास बात है कि इस योजना में जमा की गई राशि पर सरकार की ओर से आपको टैक्स की छूट दी जा रही है, जिससे कि इस योजना में निवेश करने पर महिलाओं को टैक्स का भुगतान नहीं करना होगा। इस योजना में खास बात यह भी है कि इस योजना के तहत 10 साल या उससे अधिक उम्र की लड़कियां यहां अपना खाता खुलवा सकती हैं। बता दें कि महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट योजना के तहत अगर आप पोस्ट ऑफिस में निवेश करती हैं तो आपको दो साल के इस निवेश अवधि पर पोस्ट ऑफिस द्वारा प्रति वर्ष सात दशमलव पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज मिलेगा। ऐसे में अगर इस योजना के निवेश और उसके बचत को उदाहरण से समझें तो अगर आप महिला सम्मान बचत पत्र में एक हजार जमा करती हैं तो दो साल बाद एक हजार एक सौ पचपन रुपये वापस मिलेंगे। ठीक ऐसे ही अगर आप इस बचत योजना में दो हजार रुपये जमा करती हैं तो दो साल बाद दो हजार तीन सौ ग्यारह रुपये वापस मिलेंगे। और ठीक ऐसे ही तीन हजार रुपये जमा करने पर तीन हजार चार सौ छियासठ रुपये, चार हजार रुपये जमा करने पर चार हजार छह सौ बाईस रुपये, पाँच हजार रुपये जमा करने पाँच हजार सात सौ अठहत्तर रुपये, दस हजार रुपये जमा करने पर ग्यारह हजार पाँच सौ छप्पन रुपये रुपये, बीस हजार रुपये जमा करने पर तेईस हजार एक सौ बारह रुपये, पचास हजार रुपये जमा करने पर सत्तावन हजार सात सौ इक्यासी रुपये, एक लाख रुपये जमा करने पर एक लाख पंद्रह हजार पाँच सौ बासठ रुपये, एक लाख पचास हजार रुपये जमा करने एक लाख तिहत्तर हजार तीन सौ तैंतालीस रुपये। और अगर आप महिला सम्मान बचत पत्र में दो लाख रुपये जमा करती हैं तो दो साल बाद दो लाख इकतीस हजार एक सौ पच्चीस रुपये वापस मिलेंगे। मूलतः यदि आप अगर महिला सम्मान बचत पत्र में दो लाख रुपए का निवेश करती हैं तो आपको पहले साल में पंद्रह हजार रुपये और दूसरे साल में सोलह हजार एक सौ पच्चीस रुपये का लाभ मिलेगा। यानी आपको दो साल की अवधि में इस स्कीम में दो लाख के निवेश पर इकतीस हजार एक सौ पच्चीस रुपये का फायदा मिलेगा।
बता दें कि इस स्कीम में अकाउंट खुलवाने की तारीख से एक वर्ष पूरा होने के बाद आप अपने जमा किए गए पैसों का 40 प्रतिशत तक निवेश रकम निकाल सकती हैं। यानी अगर किसी कारणवश आपको पैसों की जरूरत पड़ती है तो आप 40 प्रतिशत या इससे कम निवेश रकम निकाल सकती हैं। बता दें कि अगर कोई खाताधारक गंभीर रूप से बीमार पड़ता है या उसके मौत होने पर महिला सम्मान बचत पत्र योजना का अकाउंट दो साल की अवधि से पहले भी बंद कराया जा सकता है। बता दें कि खाता खुलवाने की तारीख से छह महीने बाद किसी स्थिति में यह अकाउंट बंद कराया जा सकता है।